जी हाँ स्वागत है आपका तो हम चर्चा करेंगे फिजिकल एजुकेशन के अंतरगत आने वाले महत्यपूर्ण और परिच्छा प्योगी प्रशनों पर जी हाँ पहला पॉइंट नेता जी सुवास रास्टिये खेल संस्थान पटियाला में कब सुरू हुआ जी हाँ ये कोश्चन कई बार परिच्छाओं में पूछा जा चुका है इसको भी जरूर ध्यान में रखें कोश्चन नमबर सेकेंड प्राचीन ओलंपिक की सुरुवात किस वर्स से हुई या कब से हुई तो 776 इसा पूर्व ग्रीश से हुई थी कोश्चन नमबर थर्ड आधोनिक ओलंपिक की सुरुवात कब से हुई थी 1896 एथेंस से सुरुवात हुई थी जी हाँ ये महात्यपूर्ण प्रस्चन जो आपके परिच्छा के लिए बेहद उप्योगी है प्रस्चन नमबर चौथा देखिएगा कोशिका के किस भाग को प्रोटीन्स की फैक्टरी कहते है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राइबोसोम जी हाँ ये भी कोश्चन बार बार पूछा जाने वाला प्रस्चन है प्रस्चन नमबर पाँचवा कोशिका के किस अंग को cellular garbage disposal कहा जाता है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा लाइसोसोम इसके अलावा कुछ सूचना है प्र पीडियफ कॉंटेट करें यहां से जी हाँ अगर आप कम से कम में आप तैयारी करना चाहते हैं तो पीडियफ के लिए यहां कॉंटेट करेंगा जी हाँ चलिए कोशन नमबर प्रस नमबर से देखिएगा हट्डियों का अध्यन क्या कहलाता है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ओस्टियोलोजी जी हाँ अगर आप तैयारी कर रहे हैं और कम से कम समय में जादा से जादा तैयारी करना चाहते हैं तो आप जरूर जुड़िएगा प्रस नमबर सात्मा देखिएगा मानो सरीर में कितने परकार के जोड़ पाये जाते हैं तो इसका सही उत्तर होगा तीन परकार के जोड़ पाये जाते हैं प्रस नमबर आठ जोडों के अध्यन को क्या कहा जाता है तो जोडो के अध्यन को आर्थोलोजी कहते हैं अब बात करते हैं कोश्चन नमबर नाइथ की जी हां कोश्चन नमबर नाइथ देखिएगा महात्यपूर्ण प्रश्ण कोशिका में उर्जा उत्पादन का सक्रिय स्थान क्या है माइटो कॉंडरिया प्रश्ण नमबर दस देखिएगा दो जेड लाइनों की मद की दोरी को क्या कहा जाता है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सार को मियर कोश्चन नमबर 11 देखिएगा कोश्चा की जिल्ली किसकी बनी होती है तो ये बनी होती है सेलिलोस की अगला question question number 12 jeans का समवान कब होता है तो jeans का समवान गरभाधान के समय में होता है चलिए लगातार हम प्रशन करते जा रहे हैं और आप भी उत्तर का जबाब देते रहेगा जी हाँ प्रशन का जबाब देते रहेगा चलिए question number next की बात करते हैं जी थोड़ा सा चेक करते रहे हैं अपने आपको question number 13 है पुरोस और इस्तरी की सैयुक्त कोशिकाओं को क्या कहते हैं तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गैमेट्स जी हाँ अगला question question number next है केंद्र विंद यानि नियोकिलियस की खोश किस ने किया था तो इसका सही उत्तर क्या होगा Robert Brown चलिए question number 15 की बात करें question number 15 देखिएगा आँखों में कौन सेल का कारी करता है जी हाँ कौन सेल का कारी बताईए तो इसका सही उत्तर होगा यहा रंगों का वर्गी करण करता है question फिर से देखिएगा आखों में कोन सेल का खायरी बताईए तो यहां रंगों का वरगी करण करता है question number 16 साइटो प्लाज्म को और किस नाम से जाना जाता है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा protoplasm या फिर जीवरस के नाम से जाना जाता है question number next की बात करें question number 17 जी आरवेसी का जीवन काल कितने दिन का होता है तो सही उत्तर 120 दिन का जी हां लगातार आप भी guess करते रहिएगा इसलिए यहां पर प्रस्न छिपाए गए है प्रस्नों के उत्तर छिपाए जा रहे है तकि आप भी guess कर पाईए सिर्फ पढ़ना ही नहीं है अब भ्यास भी लगातार करना है जी हां चली एक question no 18 देखिएगा 1947 से पहले भारत में कितने सारेरिक शंस्थान थे सारेरिक सिच्छण संस्थान थे तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चार सारेरिक सिच्छण संस्थान थे अकला question question no 19 question no 19 देखिएगा सारेरिक सिच्छा का मोल तत्व क्या है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सारेरिक गत्विधी चलिए कोश्चन नमबर 20 की तरह कोश्चन नमबर 20 देखिएगा सारेरिक सिच्छा का एक अभिन अंग है जी हां ये किस ने कहा था चार्ल्स ये बूचर ने कहा था कोशल न hemब 20 देख़िएगा कोशल नमब 21 जी साई- statistics का साई में विले कभ वढ़वा तुसका इस उत्तर हो पाई MCA की स्थापना किस वर्स होई थी तो इसका सही उत्तर हो जाएगा HC बक द्वारा 1920 में मदरास में जी हाँ चलिए अगला कोश्चन कोश्चन नमबर 23 राज कुमारी अमरित कौर किस खेल की सर्व स्रेष्ट खिलाडी थी स्रेष्ट खिलाडी थी तो ये टेनिस की स्रेष स्रेष्ट की बात करें तो कॉल कूपर ने कपूर ने अपना कायरी कब शुरू किया था तो इसका सही उत्तर जाएगा 1960 इसवी में अपना कायरी करना शुरू किया था कॉश्चन नमबर 27 देखिएगा कुजुरू शमित का गठन कब और किसके द्वारा किया गया था तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 1969 डाक्टर हिर्दैनात कुजुरू के द्वारा किया गया था Qчто No. 28 देखिएगा राश्टीए खेल नीत का प्रारम कभ वहा था तो 1984 में अगला Quse No. 29 राश्टीए सवस्तता कोर को भारत में बॉर्ड द्वारा कभ मानिता मिली तो सही उत्तर 1965-1966 में अगला Q Ee to No. 30 गिस अधनियम द्वारा NCC को भारत में लागू किया गया था तो सही उत्तर हो जाएगा भारतिय अधनियम 1948 के द्वारा चलिए अगला कोश्चन कोश्चन नमबर 31 भारतिय सिच्चा आयोग द्वारा सारेरिक सिच्चा को कब माननेता दी गई तो सही उत्तर 1882 हंटर सिच्चा आयोग के द्वारा चलिए कोश्चन नमबर 32 Christian College of Physical Education लखनों की अस्थापना कब हुई थी तो इसका सही उत्तर आपने विल्कुल गेस क्यार लिया 1932 में चलिए प्रस नमबर 33 देखिएगा School Games Federation की अस्थापना भारत में कब हुई तो इसका सही उत्तर हुआएगा 1954 में हुई थी अगला कोश्यन, कोश्यन नमबर 34 की बात करें तो भारत में किस वर्स सारेरी सिच्चा विस विद्याले की अस्थापना की गई तो 1928 द्वारा मदरास में की गई थी तो ये थे सारेरी सिच्चा की अंतरगत आने वाले महत्यपूर प्रशन और भी प्रशनों पर चर्चा इसके नेस्ट पार्ट में करेंगे हमारे वेडियोस को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद